ज्ञानवापी मामले को लेकर ओवैसी का बड़ा बयान, अयोध्या का किया जिक्र, बोले उम्मीद है 6 दिसंबर जैसी घटना नहीं होगी। नमस्कार, स्वागत है आपका N27news में, आपके साथ मैं हूं संजीवनी चौधरी। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने ज्ञानवापी के दूसरे दिन का सर्वे शुरू कर दिया है। टीम सुबह करीब 8 बजे ज्ञानवापी पहुंची। सर्वे को लेकर सुरक्षा व्यवस्था चाक चौबंद कर दी गई है। पहले दिन सर्वे में 7 घंटे से ज्यादा समय तक परिसर की आकृति तैयार की और माप जोख भी की गई। आपको बता दें कि ज्ञानवापी परिसर में सर्वे के लिए आज एएसआई की 61 सदस्यीय टीम के 53 सदस्य मौजूद हैं। बताया जा रहा है कि एएसआई की टीम आज सीडी लेकर भी ज्ञानवापी में गई है। अब ज्ञानवापी के एएसआई सर्वे को लेकर एआईएमआईएम चीफ असदुद्दीन ओवैसी का बड़ा बयान सामने आया है। ओवैसी ने शनिवार को कहा कि ऐतिहासिक अयोध्या फैसले में पूजा स्थल अधिनियम के संबंध में सुप्रीम कोर्ट द्वारा की गई टिप्पणी का उल्लंघन नहीं होना चाहिए। ओवैसी ने यह भी कहा कि जब सर्वेक्षण की रिपोर्ट सार्वजनिक होगी तो कौन जानता है कि चीजें कैसे आगे बढ़ेंगी। आपको बता दें, असदुद्दीन ओवैसी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर ट्वीट करते हुए लिखा कि ज्ञानवापी को लेकर एएसआई की रिपोर्ट जब सार्वजनिक की जाएगी तो कौन जानता है कि चीजें कैसे आगे बढ़ेंगी। उम्मीद करते हैं कि ना तो 23 दिसंबर और ना ही 6 दिसंबर की घटनाओं की पुनरावृत्ति होगी। बता दें कि 23 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास को रामलला की प्रतिमा बाबरी परिसर के भीतर प्रकट हुई थी। वहीं 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को कार सेवकों की भीड़ ने विवादित ढांचे को ध्वस्त कर दिया था। एआईएमआईएम चीफ ने आगे लिखा कि अयोध्या के ऐतिहासिक फैसले में सुप्रीम कोर्ट की पूजा स्थल अधिनियम की पवित्रता के संबंध में सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी का अनादर नहीं किया जाना चाहिए। उम्मीद करते हैं कि हजारों बाबरी के द्वार नहीं खोले जाएंगे। बता दें, पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग की एक टीम ज्ञानवापी परिसर का वैज्ञानिक सर्वे कर रही है। ज्ञानवापी परिसर में वैज्ञानिक सर्वेक्षण ये तय करने के लिए किया जा रहा है कि 17वीं शताब्दी में बनी इस मस्जिद का निर्माण एक हिंदू मंदिर के ढांचे के ऊपर तो नहीं किया गया। मस्जिद के वजूखाना में स्थित एक ढांचे को छोड़कर बाकी पूरी मस्जिद का सर्वेक्षण किया जाएगा। हिंदू पक्ष का मानना है कि ये ढांचा शिवलिंग है। बता दें, वजूखाने में स्थित ढांचे को सुप्रीम कोर्ट पहले ही सर्वेक्षण से सुरक्षित कर चुका है। वहीं आपको बताते चलें कि पूजा स्थल अधिनियम के तहत देश में कोई भी पूजा स्थल जो 15 अगस्त उन्नीस सौ सत्तावन को जिस रूप में अस्तित्व में था उसे उसी चरित्र में बनाए रखने और उसके रूपांतरण पर रोक लगाता है। ये कानून किसी पूजा स्थल को पूर्ण या आंशिक रूप से अलग धार्मिक संप्रदाय, यहाँ तक कि धार्मिक संप्रदाय से अलग खंडन में भी परिवर्तित करने पर रोक लगाता है। इस कानून की धारा 5 के तहत राम जन्मभूमि विवाद और उससे संबंधित मुकदमे को इस कानून के प्रावधानों से सुरक्षित रखा गया था। साल 2019 में जब सुप्रीम कोर्ट की 5 जजों की संवैधानिक पीठ ने अयोध्या विवाद पर फैसला दिया था तो कोर्ट ने भी पूजा स्थल अधिनियम की तारीफ की थी।
कोर्ट ने कहा था कि ये कानून भारतीय राजनीति में धर्मनिरपेक्षता की रक्षा के लिए बनाया गया था, जो कि संविधान के भी मूल चरित्र में से एक है। बता दें कि पुलिस के एक अधिकारी के मुताबिक दूसरे दिन यानी आज के सर्वेक्षण कार्य के लिए भी बड़ी सुरक्षा व्यवस्था की गई है। मौके पर बड़ी संख्या में पुलिस बल मौजूद है। पहले दिन दीवारों और परिसर के बाहरी हिस्सों की वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी कराई गई। इस दौरान एएसआई ने परिसर में सात घंटे 25 मिनट की कार्रवाई की थी। बताते चले, शुक्रवार को मुस्लिम पक्ष की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई करते हुए सर्वेक्षण पर रोक लगाने से इनकार कर दिया था। हालांकि chief justice of India D Y Chandrachud, न्यायमूर्ति बी परदीवाला और न्यायमूर्ति मनोज मिश्रा की पीठ ने एएसआई को सर्वेक्षण के दौरान परिसर में किसी भी तरह की तोड़फोड़ की कार्रवाई नहीं करने का निर्देश दिया था। वहीं वाराणसी की जिला अदालत ने काशी विश्वनाथ मंदिर के बगल में स्थित ज्ञानवापी मस्जिद में वैज्ञानिक सर्वेक्षण को पूरी करने के लिए एएसआई को चार सप्ताह का अतिरिक्त समय दिया था। अभी के लिए इतना ही। ऐसी बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए सिर्फ N27 news, पकड़ हर खबर पर।
आप देख रहे हैं N27 news, पकड़ हर खबर पर।